नमस्कार, आप सभी का स्वागत है bhagyam में। मैं हूं पंडित चंद्रशेखर शर्मा। दर्शकों, सबसे पहले हम समझते हैं आज के दिन के पंचांग को, जिससे हम आज के दिन के अच्छे बुरे समय को समझ सकें, जान सकें। आज दिनांक है 4 मार्च सन 2024, विक्रम संवत 2080 चल रहा है। फागुन मास है, कृष्ण पक्ष है, वसंत ऋतु है, तिथि आज की अष्टमी है। सुबह आठ बज के इक्यावन मिनट तक आगे नवमी तिथि लग जाएगी और आज का वार है सोमवार। आज के नक्षत्र की बात करें तो ज्येष्ठा नक्षत्र दोपहर बाद चार बज के बाईस मिनट तक है, आगे मूल नक्षत्र रहेगा। योग वज्र है दोपहर बाद चार बज के चार मिनट तक, उसके बाद सिद्धि योग है। तो योग की दृष्टि से आज का दिन चार बज के चार मिनट तक अच्छा नहीं है। जो भी शुभ कर्म करने हैं वो दोपहर बाद चार बज के पाँच मिनट के बाद ही करें तो आपको अच्छा फल मिलेगा। करण कौलव है सुबह आठ बज के इक्यावन मिनट तक, आगे तैतिल करण रहेगा शाम आठ बज के पैंतीस मिनट तक, उसके बाद गर करण है। सूर्योदय का समय दर्शकों सुबह छः बज के सैंतालीस मिनट का था और सूर्यास्त का समय शाम छः बज के उनतीस मिनट का है। आज का राहु काल सुबह सात बज के तीस मिनट से नौ बजे के बीच है, इसे पूरी तरीके से टाल दीजिएगा, इसमें कोई शुभ कार्य लंबी यात्रा नहीं करते हैं। लेकिन सुबह का राहु काल है तो इसमें भगवती का स्मरण करेंगे, यानी दुर्गा दुर्गा नाम स्मरण करेंगे तो जन्म पत्रिका में जो राहु संबंधित दोष आपको परेशान कर रहे हैं उसमें शांति आएगी। अभिजीत मुहूर्त आज दोपहर बारह बज के पंद्रह मिनट से एक बज के दो मिनट के बीच है। दिन में चार बार दुष्ट मुहूर्त भी रहेंगे, इन्हें ध्यान से समझिएगा और सूझबूझ से टाल दीजिएगा। यह है दोपहर एक बज के दो मिनट, एक बज के अड़तालीस मिनट, फिर दोपहर बाद तीन बज के बाईस मिनट, चार बज के नौ मिनट। आज का दिशाशूल दर्शकों पूर्व दिशा में है, तो पहली कोशिश तो यही कि पूर्व दिशा की यात्रा को हम टाल दें, लेकिन जाना बहुत जरूरी है, पूर्व दिशा की यात्रा ही अनिवार्य है, तो फिर आपको इसका परिहार करना पड़ेगा। परिहार है पूर्व में एक दर्पण रखें, उसमें अपना मुख देखें, पांच कदम पीछे चलें और इस दौरान अपने हृदय में अपने इष्ट का ध्यान करें, भगवान श्री राम का नाम लें और फिर ये यात्रा करें तो भगवान की कृपा होगी, दिशाशूल नहीं लगेगा, यात्रा बहुत सुंदर होगी। आज का शुभ समय दर्शकों, यानी आज के दिन का सदुपयोग करने का जो समय है वो है सुबह 10 से 11 बजे तक, फिर दोपहर बाद दो बज के दस मिनट से शाम छः बज के दस मिनट तक। दोनों कालखंड इस पूरे दिन के सबसे अच्छा समय है। इसमें कुछ भी अच्छे अच्छे काम करेंगे, अच्छे प्रयास करेंगे, सफलता के चांसेस ज़्यादा रहेंगे। आज की चंद्र राशि दर्शकों वृश्चिक है। दोपहर बाद चार बज के बाईस मिनट तक आगे चंद्रमा धनु राशि में प्रवेश कर जाएंगे, जिससे आज का ये दिन सभी बारह राशियों के लिए कुछ इस प्रकार रहने वाला है। सबसे पहले बात करते हैं मेष राशि की। तो मेष राशि वाले स्वास्थ्य लाभ करेंगे, होगा भाग्योदय। वृष राशि वाले लापरवाही से बचें। मिथुन राशि वालों को पार्टनर से लाभ होगा, वहीं कर्क राशि वालों को पैसे के लेन देन से बचना चाहिए। सिंह राशि वाले सम्मान प्राप्त कर सकते हैं, तो कन्या राशि वाले ध्यान रखें कि अवसाद हावी ना हो जाए। तुला राशि वालों को मिलेगा अच्छा समर्थन, वहीं वृश्चिक राशि वाले कॉन्फिडेंस प्राप्त करेंगे। धनु राशि वाले रहेंगे आत्मविश्वास से लबरेज। मकर राशि वालों को नुकसान संभव है, वहीं कुंभ राशि वाले करेंगे धन लाभ और मीन राशि वालों को मिलेगा पिता का समर्थन और आशीर्वाद।
अब करते हैं आज के दिन की ज्ञान चर्चा, जो आपकी हमारी अंत्यदृष्टि को, प्रज्ञा को जागृत करेगी। फिर आगे समझेंगे उन विशिष्ट उपायों को जो आपको समस्याओं से बाहर ले आते हैं और जीवन में सफल बना देते हैं। अंत में करेंगे आज के दिन की ज्योतिष मंत्रणा और समाधान। दर्शकों, आचरण ऐसा करें कि आपकी बुद्धि विद्वत्ता का लोहा माना जाए। बहुत से ऐसे आचरण भी हैं जो कभी नहीं करने चाहिए। सतर्कता से कुछ चीज़ें, कुछ स्वभावगत आदतों को, कुछ दोषों को छोड़ देना चाहिए, ताकि जनमानस में, समाज में और हमारे जानने वाले लोगों में हमारी जो छवि है वो मूर्ख की ना बने। इस पर शास्त्र कुछ इस प्रकार कहते हैं कि अनाहूते प्रविशति अप्रष्टम बहु भाषते अविश्वस्ते विश्वसिति मूढ़चेता नराधमय। यानी किसी जगह पर बिना बुलाए चले जाना, बिना पूछे बहुत अधिक बोलते रहना और जिस चीज़ या व्यक्ति पर विश्वास नहीं करना चाहिए उस पर बार बार विश्वास करना, ये मूर्ख लोगों के लक्षण हैं। तो बिना बुलाए आप कहीं जाते हैं तो आपकी वैल्यू पूरी तरीके से समाप्त हो जाती है। बिना पूछे आप बोलते रहते हैं या राय देते रहते हैं तो आपका हल्का स्तर प्रदर्शित होता है और किसी धोखेबाज पर विश्वास तो पूर्णतः मूर्खता की निशानी होते हैं, इसमें कोई संदेह नहीं है। तो ये दोष अपने जीवन से आप दूर कीजिए तो जो आपके गुण हैं वो और ज़्यादा प्रकाशित होंगे, निखर के बाहर आएंगे। ये आज की ज्ञान चर्चा का सार था। अब बात करते हैं उन विशिष्ट उपायों पर जो आपकी सभी प्रकार की समस्याओं के समाधान बहुत ही सरलता से कर देते हैं और जिन्हें करके आप असफलता को बहुत पीछे छोड़ते हुए सफलता की ओर दृढ़ता से, तेज गति से अग्रसर होते हैं। सबसे पहले बात करते हैं उनकी जिनका जन्मदिन है। तो जिन जिन का जन्मदिन है, आज आप सभी छोटे छोटे बच्चों को दूध वितरित करें। निर्धन जो जरूरतमंद बच्चे हैं उनको दूध पिलाएं। सवा लीटर गंगा जल में सवा लीटर गोदुग्ध मिला करके शिव जी का अभिषेक करें और महामृत्युंजय मंत्र का 20 मिनट मंदिर में बैठ के जप करें। आज के दिन किसी जरूरतमंद को दिलवाई हुई दवा, यानी जो मेडिसिन हैं, अगर उसको जरूरत है आपने दिलवा दी कहीं, तो वो आपके भाग्य के द्वार निश्चित रूप से खोल देगी। ऐसे दर्शकों, जो लोग ग्रह पीड़ा से बहुत ज़्यादा परेशान चल रहे हैं या सब तरफ से जिनके संकट बढ़ते जा रहे हैं और पितृदोष, देव दोष आदि से जो लोग बहुत ज़्यादा दुखी हो चले हैं, ऐसे किसी भी विकट स्थिति में आप लीजिए महादेव की शरण और शुरू कीजिए एक बहुत ही विशिष्ट पूजन। इसके लिए नित्य शिवालय जाएं, पंचोपचार से शिव जी का पूजन करें, शिवलिंग पर कच्चा दूध, इत्र, गंगा जल अर्पित करें, नित्य एक माला इस श्लोक की करना शुरू कर दें। कुछ ही दिनों में चमत्कार घटित होंगे और आप देखेंगे कि कैसे जीवन में परिवर्तन आने लगते हैं। जो श्लोक आपको करना है वो इस प्रकार है, ध्यान से समझिएगा श्लोक को। ओम शर्वे सर्वगते शिवे शशिनिभय श्री शंकरे पातु माम। फिर से समझिए इसको श्लोक को। ओम शर्वे सर्वगते शिवे शशिनिभय श्री शंकरे पातु माम। मन से कीजिएगा, ध्यान से कीजिएगा, भोलेनाथ का पूरा ध्यान लगाइएगा और देखिएगा जीवन में कैसे चमत्कार घटित होते हैं।
ऐसे ही कर्जे से परेशान लोग आज एक सफ़ेद कपड़े में पांच पूरे खिले हुए गुलाब ले लें, एक चांदी का तार ले लें, थोड़े से साबुत चावल ले लें, थोड़ा सा गुड़, और फिर भगवान शिव जी के मंदिर जाकर शिवलिंग के समक्ष इस कपड़े को रखें। बारी बारी सभी वस्तुएं इस कपड़े में रखते जाएं और हर वस्तु को रखते हुए कहें, दारिद्र दुख दहनाय नमः शिवाय, दारिद्र दुख दहनाय नमः शिवाय। पूरी सामग्री रखने के बाद आधा घंटा इस मंत्र को वहीं बैठ के जप करें मन लगाकर। फिर इस कपड़े को पोटली के रूप में पकड़ें और कहें कि हे नाथ, मेरी दरिद्रता का अंत कर मुझे ऋण से मुक्त करवाइए, और फिर उस पोटली को शिवलिंग पर अर्पित कर दीजिए। ये प्रक्रिया यदि आपने आज से शुरू करके सात सोमवार कर ली तो समस्या से आप निश्चित रूप से बाहर आएंगे। कितना भी बड़ा ऋण हो, धीरे धीरे उसके चुकने के रास्ते आपको मिल जाएंगे। ऐसे दर्शकों, जिन लोगों को राजनीति में आगे बढ़ना हो या वो लोग जो पब्लिक स्पीकिंग करते हो, मार्केटिंग एडवर्टाइजिंग जिनका क्षेत्र हो या जिनको प्रसिद्धि की कामना हो, वो आज से नित्य आधे घंटे जाप शिवालय में इस विशिष्ट मंत्र का करना शुरू करें। शिव जी का पंचोपचार पूजन के उपरांत कुछ महीनों में चमत्कृत रह जाएंगे आप अपनी यश प्रतिष्ठा को बढ़ता हुआ देखकर। जो मंत्र जप करना है वो ध्यान से समझिएगा, वो इस प्रकार है: ओम सर्वविख्याताय नमः शिवाय, ओम सर्वविख्याताय नमः शिवाय। मन से कीजिएगा, भगवान का ध्यान लगा के कीजिएगा और फिर चमत्कार देखिएगा। तो दर्शकों, ये थे आज के विशिष्ट उपाय जो आपको समस्याओं से बाहर ला रहे हैं और आपकी मनोकामनाएं पूरी कर रहे हैं। अब बात करते हैं आपके सवालों की। आपके सवालों में आज हमारे पास जन्म पत्रिका आई है हमारे दर्शक प्रशांत जी की। 6 अगस्त उन्नीस सौ पिचासी का जन्म है, दोपहर बाद चार बज के बाईस मिनट, सीकर। प्रश्न किया है, नौकरी कब तक करेंगे और व्यापार कब शुरू कर लेंगे अपना। देखिए प्रशांत जी, आपकी जन्म पत्रिका में जबरदस्त योग है व्यापार और अपने किसी हुनर के द्वारा पैसा बनाने का, कोई स्किल के द्वारा। संभवतः आप लेखन में, गायन में, पब्लिक स्पीकिंग में जुड़े हुए हैं। साथ ही भविष्य में आपका एडवर्टाइजिंग का व्यापार भी हो सकता है, इवेंट आदि का काम भी आप सफलतापूर्वक कर सकते हैं। ये सभी व्यापार आप अगले वर्ष अप्रैल से शुरू कर सकते हैं। तब तक आप अपनी इस नौकरी को चलाते रहिए। आपको उत्तम फल प्राप्ति के लिए गले में एक पुखराज और हाथ में माणिक्य पहन लेना चाहिए। इससे होगा ये कि आपके भाग्योदय की जो गति है वो तीव्र हो जाएगी। नित्य हनुमान जी की पूजा, बहुत ही विशेष सेवा पूजा कीजिए, बहुत ज़्यादा लाभ होगा। आज की दूसरी पत्रिका हमारे पास आई है हमारे दर्शक पवन शर्मा जी की। 15 अक्टूबर उन्नीस सौ उनहत्तर का इनका जन्म है। सुबह यानी रात्रि दो बज के इक्यावन मिनट, अजमेर। भयंकर कर्जे से परेशान है, धनागमन कब से शुरू होगा, ये इनका प्रश्न है। देखिए, आपका पंचमेश गुरु अस्त है, जिससे आपके निर्णय विपरीत रहे हैं। शनि नीच और वक्री होकर भाग्य भाव में परेशान कर रहा है, तो एक तो आपके भयंकर पितृदोष भी नजर आ रहा है। शनि के उपाय करवाने होंगे, जिसमें शनिवार के दिन दोपहर डेढ़ से ढाई बजे के बीच आप वृक्षारोपण करें, नीम पीपल बरगद के पेड़।
और शाम को निर्धनों को आलू बैंगन की सरसों के तेल में बनी सब्जी और पूड़ी बांटना शुरू कर दें। साथ ही सूर्य पूजन शुरू करें नित्य, जिसमें पांच पाठ आदित्य हृदय स्रोत के करें। धन पक्ष आपका अच्छा है आपकी जन्म पत्रिका में। अगस्त के बाद में समस्याओं से बाहर आने लगेंगे और शनि के उपाय अगर आप कर लेते हैं, सूर्य गुरु को प्रबल कर लेते हैं तो बहुत जल्दी समस्याओं से बाहर आएंगे। कुछ धन की स्थिति अनुकूल होने पर सूर्य गुरु की जप अवश्य करवाएं और शनि शांति भी करवाएं तो अति उत्तम रहेगा। आज की तीसरी पत्रिका ये हमारे दर्शक जितेंद्र जी की, 22 जनवरी 1981 का जन्म है, सुबह पाँच बज के सत्तावन मिनट, जयपुर। आगे का भविष्य कैसा है, सफलता कब मिलेगी, इनका प्रश्न है। जितेंद्र जी, धनु लग्न कर्क राशि की जन्म पत्रिका आपकी, सूर्य ग्रहण चंद्र ग्रहण दोनों है जन्म पत्रिका में, पंचमेश और कर्मेश दोनों अस्त हैं। ऐसे में कुछ भी सरल सहजता से आपको प्राप्त नहीं होता है। यह स्थिति अभी आगे भी दो तीन वर्ष या दो वर्ष तो कम से कम बनी रहेगी। हालांकि अप्रैल 2025 के बाद से आपका अनुकूल समय शुरू हो रहा है, लेकिन आप सूर्य मंगल के जाप और चंद्र ग्रहण सूर्य ग्रहण की शांति अवश्य करवाइए ताकि अड़चने आना बंद हो। तो दर्शकों, ये था आज का पंचांग, आज के विशिष्ट उपाय और ज्ञान चर्चा। मैं पंडित चंद्रशेखर शर्मा ये आशा करता हूँ कि बताए उपायों को सही विधि, सटीक समय, अटूट श्रद्धा से करके आप पूरा पूरा लाभ उठाएंगे और जो ज्ञान चर्चा, जो सत्संग हमने किया, इसे अपने जीवन में उतारेंगे। धीरे धीरे आपका जीवन शिवमय, सत्यमय और आनंदमय होता जाएगा। मैं महादेव से प्रार्थना करता हूँ कि जब आप हमारे बताए उपाय करें तो आपके कष्टों का निवारण अवश्य हो और मनोकामना पूर्ति निश्चित रूप से हो। कार्यक्रम में बने रहने के लिए बहुत बहुत साधुवाद। भगवती आप सबका कल्याण करे। जय आदिशक्ति।